तो दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से अपने फोटो के साथ या फिर किसी के भी फोटो के साथ इस तरह का ट्रेंडिंग स्टेटस वीडियो एडिट करना चाहते हो, बनाना चाहते हो, तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी बकवास के आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है घनश्याम और स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल Technical ghannu में। और दोस्तों अगर अभी तक आप मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किए हो तो कर लीजिएगा, यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, क्योंकि हमेशा मैं आप लोगों से वहां पर बात करता ही रहता हूं और आपके पास जो मटेरियल नहीं होता है वो मैं आपके पास भेज देता हूं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर आ गया हूं। तो सबसे पहले आप लोगों को एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ जाएगा जिसका नाम है kinemaster. तो वो आप लोगों को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा या फिर नहीं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, वहां से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद दोस्तों सिंपली ओपन कर लेना है। एंड ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस वाला आइकन दिखाई दे देगा, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिक्सटीन बाई नाइन वाले रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद मीडिया पर क्लिक करके बैकग्राउंड पर क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पर वाइट कलर के बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। एंड उसके बाद बैकग्राउंड पर क्लिक करके इसके टाइमलाइन को बढ़ा देना है। दोस्तों आप जितने देर तक का स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो उतने देर तक इसके टाइमलाइन को बढ़ा दीजिएगा और उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके फोर नंबर वाला ऑप्शन टेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। और आप जिसके भी नाम के साथ स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो उसके नाम को यहाँ पर टैप कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं तत्काल लिख देता हूँ काजल। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है। एंड इसके साइज को यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा देना है। और उसके बाद कलर पर क्लिक कर लेना है, ब्लैक कलर को सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। एंड डबल ए वाला ऑप्शन फॉन्ट पर क्लिक करके लेटिन पर क्लिक करके यहाँ पर फर्स्ट वाले फॉन्ट को सेलेक्ट कर देना है। ऊपर वाले फॉन्ट पर क्लिक करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपल इसके टाइमलाइन को यहाँ पर बढ़ा देना है। जितनी देर तक का बैकग्राउंड इमेज है उतनी देर तक इसके टाइमलाइन को बढ़ा करके कर देना है। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों फिर से एक बार इस पर क्लिक करना है एंड इसको अच्छे तरीके से यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है। यहाँ पर इसको पूरे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेना है।
उसके बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को इन एनिमेशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को थोड़ा सा नीचे आ जाना है और यहाँ पर जो पॉप पॉप अप का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा उस पर क्लिक करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली फिर से आप लोग को लेयर पर क्लिक कर लेना है, टेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है और आप अपने नेम के आगे में जो भी टाइटल लगाते हो उसको यहाँ पर टैप कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि मैं टैप कर देता हूँ अग्रवाल, यहाँ पर मैं टैप कर देता हूँ अग्रवाल, अग्रवाल, यहाँ पर अग्रवाल। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद दोस्तों सिंपली इसके भी साइज को यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा देना है, थोड़ा सा, और कलर पर क्लिक करके ब्लैक कलर को सेलेक्ट कर देना है, ऊपर से सही करके फिर से एक बार इस फ़ॉन्ट पर क्लिक करना है। और दोस्तों इस बार आप लोग को यहाँ पर जो नोटो नोटो सेरिफ रेगुलर वाला फ़ॉन्ट दिखाई दे रहा होगा उस पर क्लिक करके आप लोग को ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों इसके साइज़ को यहाँ पर इस पर क्लिक करके इसके साइज़ को यहाँ पर थोड़ा सा छोटा कर देना है, थोड़ा सा छोटा कर देना है। और उसके बाद दोस्तों सिंपल इसके टाइमलाइन को यहाँ पर बढ़ा देना है, जितनी देर तक का बैकग्राउंड इमेज है उतनी देर तक। और उसके बाद इन एनिमेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग को नीचे चले जाना है। और यहाँ पर जो देख लीजिए, यहाँ पर जो पॉप डाउन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा उस पर क्लिक करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली कुछ इस प्रकार का यहाँ पर वीडियो बन के तैयार हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आप लोग को लेयर पर क्लिक कर लेना है, मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक पीएनजी इमेज को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर उस पीएनजी इमेज को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों इसके साइज़ को यहाँ पर कुछ इतना बढ़ा देना है, कुछ इतना, इसके साइज़ को यहाँ पर कुछ इतना बढ़ा देना है। यहाँ पर देख लीजिए इसके हिसाब से इसके साइज़ को यहाँ पर बढ़ा बढ़ा देना है, इसके हिसाब से कुछ इतना बढ़ा देना है। उसके बाद दोस्तों सिंपल इसके भी टाइमलाइन को यहाँ पर बढ़ा करके जितनी देर तक का बैकग्राउंड इमेज है उतनी देर तक कर देना है। और दोस्तों इन एनिमेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर जो स्लाइड डाउन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा उसको सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों फिर से एक बार इस पर क्लिक करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करके इसका एक डुप्लीकेट बना लेना है। और डुप्लीकेट बनाने के बाद दोस्तों एक को सेलेक्ट करना है, यहाँ से ऊपर में यहाँ पर रखना है एंड इसको यहाँ पर रोटेट कर देना है, रोटेट कर देना है और इसके सामने सामने यहाँ पर रख देना है, इसके सामने सामने यहाँ पर यहाँ पर रख देना है। और यहाँ पर रखने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को इन एनिमेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है एंड यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर में जो स्लाइड अप वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा उसको सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक लाइटिंग वाला टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर उस लाइटिंग वाले टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद सिंपली आप लोग को यहाँ पर इसके साइज़ को थोड़ा सा बढ़ा करके यहाँ पर इसको रख देना है। और दोस्तों आप लोग को नीचे चले जाना है यहाँ पर ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और स्क्रीन को सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। और उसके बाद फिर से एक बार इस लाइटिंग वाले टेम्पलेट वीडियो पर क्लिक कर देना है एंड इसके साउंड को यहाँ से ऑफ कर देना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ से ऑडियो पर क्लिक कर देना है एंड दोस्तों ओवरऑल एनिमेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके रिंग को सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों इस स्टेटस वीडियो में आप अपना जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हो उस फोटो को यहाँ पर आप लोग को ऐड कर लेना है। साथ ही आप लोग को एक बात का ध्यान भी रखना होगा, आप जिस भी फोटो को इस वीडियो में ऐड कीजिएगा उस फोटो के बैकग्राउंड को पहले ही रिमूव करके रख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर उस फोटो को ऐड कर लेना है। उसके बाद इसके टाइमलाइन को यहाँ पर बढ़ा देना है, जितनी देर तक का बैकग्राउंड इमेज है उतनी देर तक, और इसको यहाँ पर रख देना है। इसको यहाँ पर पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर रख देना है। यहाँ पर इसके साइज को यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा करके इसको यहाँ पर अच्छे तरीके से रख देना है। उसके बाद सिंपली आप लोग को यहाँ से शुरुआत में आ जाना है, ऊपर से सही करके लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक और इमेज को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस ड्रॉप वाले इमेज को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद सिंपली इसके भी टाइमलाइन को यहाँ पर बढ़ा देना है, जितनी देर तक का बैकग्राउंड इमेज है उतनी देर तक। और उसके बाद आप लोग को नीचे चले जाना है ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और स्क्रीन को सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली इस वाले को यहाँ से सेलेक्ट करना है एंड इसको खींच करके यहाँ से यहाँ पर रख देना है। इसको यहाँ से यहाँ पर रख देना है। इसके साइज को यहाँ पर थोड़ा सा और बढ़ा करके इसको यहाँ पर पूरे अच्छे तरीके से सेट कर लेना है। उसके बाद सिंपली आप लोग को ऊपर से सही कर देना है एंड यहाँ से शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक और टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर उस टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद इसके साइज को यहाँ पर कुछ इतना बढ़ा देना है, कुछ इतना, और इसको यहाँ पर रख देना है। और यहाँ पर रखने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को इसके साउंड पर क्लिक करना है, इसके साउंड को यहाँ से म्यूट कर देना है एंड ऊपर से सही करके फिर से एक बार इस पर क्लिक कर देना है एंड आप लोग को नीचे चले जाना है ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और स्क्रीन को सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोगों को एक बार अपने वाले फ़ोटो पर क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों इन एनिमेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके फेड को सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली इस स्टेटस वीडियो में आप अपने मनपसंद से किसी भी ऑडियो को, किसी भी गाने को, किसी भी टोन को ऐड कर सकते हो। तो उसके लिए सिंपली आप लोगों को यहाँ से शुरुआत में आ जाना है एंड ऑडियो पर क्लिक कर देना है। और ऑडियो पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी गाने म्यूजिक टोन होंगे वो सारा का सारा यहाँ पर आ जाएगा। तो आप जिस भी गाने को ऐड करना चाहते हो, जिस भी म्यूजिक को ऐड करना चाहते हो, उस पर आप लोग को क्लिक कर देना है।
उसके बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो म्यूजिक वाला जो टोन है वो भी यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो चलिए मैं एक बार थोड़ा सा प्ले करके देख लेता हूँ। तो दोस्तों शुरुआत से थोड़ा देर तक यहाँ पर नहीं बज रहा है, म्यूट है, तो उसके लिए सिंपली आप लोग को इस टोन पर क्लिक कर देना है एंड कैंची वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर जो फर्स्ट वाला option trim to left of play head वाला होगा उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिंपल इसको दबा करके खींच करके यहाँ से शुरुआत में रख देना है और शुरुआत में रखने के बाद दोस्तों फाइनली स्टेटस वीडियो बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ। उसके बाद इस स्टेटस वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में सेव करने के लिए आप लोगों को शेयर वाले आइकन पर क्लिक कर देना है एंड क्वालिटी में 720p या फिर 1080p को सेलेक्ट कर लेना है। फ्रेम रेट में 30 को सेलेक्ट करके इसको हाई कर देना है, नीचे से एक्सपर्ट पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप लोगों को कुछ देर वेट कर लेना है। कुछ देर के बाद आपका ये वीडियो एक्सपर्ट होकर के आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। उसके बाद आपका मन जहाँ पर होता है वहाँ पर इस वीडियो को शेयर कीजिए, जहाँ पर स्टेटस में मन होता है वहाँ पर स्टेटस में इस वीडियो को लगा लीजिए।
तो दोस्तों I hope कि आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह के new new knowledgeable video, interesting video and editing से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता ही रहता हूँ। और दोस्तों अगर आप भी मुझसे बात करना चाहते हो या फिर आपको एडिटिंग से रिलेटेड किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो, डाउट हो, तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपके मैसेज को पढ़ करके आपको जरूर से जरूर Reply दे दूंगा। दोस्तों Instagram का यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाइए और फॉलो करके मैसेज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, किसी और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।